तो दोस्तो फालनी ट्रावल चिपلا रोमर नेक्स ने एक और रिकॉड बना दिया जो रिकॉड डेवलो फैंस और रोमर नेक्स को विल्कूल फस्ट नहीं आया होगा तो दोस्तो आज के इस वीडियो मुशी के बारे में करेंगे बात तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो के आन तक बने रहे दोस्तो BTS मैकडाउन का एपिसोड रोमानेक्स के लिए अच्छा नहीं रहा और अंत में उन्होंने जीमी उसो का साथ ही दिया जे उसो ने जवदस सुपरकिक मार कर रोमानेक्स को धरासाई कर दिया सोलो सिगवा की हालात भी खराब कर दिया अंत में दोनों भाईयों ने मिलकर रोमानेक्स को डवल सुपरकिक लगाई इस सेग्मेंट के साथ ब्लड लाइन पूरी तरह तूट गई है ऐसा पाली बार नहीं है जब रोमनेक्स को धोका मिला हो रोमनेक्स को अभी तक चार बार धोका मिल चुका है जो कि एक रिकॉर्ड बन गया है फर्स्ट टाइम रोमबनेक्स को साल 2014 में धोका मिला था उनके दस सील्ड के मेंबर सेथ रोलेंस से सेथ रोलेंस ने सील्ड से अलग होते हुए इस्टिल शेयर से रोमबनेक्स और डीम नेमरों उसके उपर अटाक किया था इस साल भी कुछ ऐसा ही देखने को मिला जब रोलेंस 2023 में रोमबनेक्स और केविन ओमेंस के बीच मैच हुआ जहाँ पर सेमी जान ने अपने दोस्त केविन ओमेंस को बचाने के लिए ट्रावल चिप रोमबनेक्स के उपर इस्टिल जेयर से हमला कर दिया था उसके बाद पिर नाइट आफ चेंपेंस 2023 में रोमबनेक्स के उपर उनके ही कजन ब्रदर जीमी उसो ने दो सुपर किक जड़ दी थी जिसके वज़े से रोमबनेक्स और सोलो सिगवा को सेमी जान और केविन ओमेंस के खिलाब हार का सामना करना पड़ा था अब इस वीकेस मैगड़ॉन में जे उसो ने रोमबनेक्स को जबर्दर सुपर किक मार कर जीमी उसो को साथ दिया तो दोस्तो इस तरह रोमबनेक्स को अपने ही टीम मेंबर ने चार बार धोका दे दिया है और दोस्तो अब दब ब्लड लाइन के स्टोरी लाइन और भी मजितार हो गई है क्योंकि डबलो डबलो ने एक टैक्टी मैच कनफर्म कर दिया है मनी इन दब बैंग में जोकी होने वाला है दा उसो जबर्जे रोमबनेक्स और सोलो सिगवा के बीच और दोस्तो डबलो डबलो ने इस टैक्टी मैच का नाम दिया है ब्लड लाइन सिविल वार तो दोस्तो अभी तक रोमरेक्स को सेथ रोलें सेमी जान जेमी उसो और जे उसो ने धोका दे दिया है तो दोस्तो अब नेक्स्ट कौन होने वाला आप हमें एक प्यारा से कॉमेंट करकर जरूर बताए तो दोस्तो इस वीडियो में तना है तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में